हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप लोग? अच्छे तो है ना? तो देखो, आज तो इम्पोर्टेंट नोटिफिकेशन और इन्फॉर्मेशन ये है आपके लिए कि आपका एडमिट कार्ड डाउनलोड होना स्टार्ट हो गया होगा। एयरफोर्स का जितने भी है, एक्स और वाई ग्रुप जिसका 18 का एग्जाम है और 19 वाले का कल से एडमिट कार्ड डाउनलोड होना स्टार्ट हो जाएंगे। तो थोड़े से मैं जल्दी से आपको ले लेता हूँ कि कौन कौन सा डॉक्यूमेंट आपके एग्जामिनेशन में लेकर जाना है। तो सबसे पहला आपका जो एडमिट कार्ड होगा उसको कलर प्रिंट करवा ले, दो पासपोर्ट साइज फ़ोटो जो आपके एडमिट कार्ड में वही लेके जाना, नहीं है तो जाके फ़ोटो वैसा ही निकलवा लो, ठीक है। उसके बाद एक आधार कार्ड ले जाना और एक सेल्फ डिक्लेरेशन फॉर्म, बस इतना ही चाहिए। एक एडमिट कार्ड कलर प्रिंट, दो फोटो और एक आधार कार्ड। अगर डेट ऑफ बर्थ आपकी गलत है आधार कार्ड में, या तो पैन कार्ड ले जाओ या आप टेंथ का मार्कशीट ले जाओ, गलत है तो, और नहीं तो सिर्फ आधार कार्ड ले जाने से भी काम चल जाएगा। चलो ये बात खत्म हो गई। अब बात जो करते हैं मेन मुद्दे की कि नंबर कैसे बढ़ाएं, ठीक है। मॉक में कम आ रहा, अब एग्जामिनेशन में नंबर कैसे हम बढ़ाएंगे, यही चीज़ पे बात करते हैं। तो बहुत ही लॉजिक पॉइंट दूंगा, ध्यान सुनना और वीडियो को पूरा देखना, ज़्यादा लंबा वीडियो नहीं करूंगा, ध्यान सुन लेना कि नंबर कैसे बढ़ाएं, मॉक में कम आ रहे हैं, नंबर कैसे बढ़ेगा। तो सबसे पहले अगर आप पाँच दस मॉक मारे होंगे मारे होंगे तो ऑब्वियस सब बात है, आपने कुछ क्वेश्चन सही किए होंगे, कुछ क्वेश्चन गलत भी किए होंगे, सही बात है, और कुछ क्वेश्चन को तुक्के भी लगाए होंगे, आप लगाए होंगे। तो देखो नंबर कैसे बढ़ाएंगे, देखिए सबसे लॉजिक पॉइंट बात करता हूँ। अगर मान लो पेपर बहुत टफ आ गया, आ गया, आ गया, एक बार एक आपके पाँच छः क्वेश्चन इतने हार्ड आ गए फिजिक्स के कि आपको समझ में नहीं आ रहा, धैर्य बना के रखो, पीछे कुछ क्वेश्चन दस बारह पंद्रह क्वेश्चन ऐसे होंगे ना जो आपसे बन जाएंगे, मैं बोल रहा हूँ ध्यान देना, दस बारह पंद्रह ऐसे क्वेश्चन होंगे जो बन जाएंगे, ठीक है। तो उस दस बारह पंद्रह को कर लो। और एक और चीज़, कुछ बच्चे आता हुआ भी गलत कर देते हैं, तो वो करोगे तो फिर सिलेक्शन नहीं होगा, आता हुआ गलत कर लिए तो सिलेक्शन फिर नहीं होगा। तो दस बारह पंद्रह ऐसे टुडे से क्वेश्चन आएंगे जो आपको हो जाएंगे, आपसे आसानी से हो जाएंगे। जो बच्चे थोड़े भी पढ़ रखे होंगे ना बेसिक क्वेश्चन, दस बारह क्वेश्चन तो मिलेंगे मिलेंगे। अगर पेपर हार्ड आ गया तो दस बारह क्वेश्चन आसान होते ही हैं। अब बात करते हैं तो ये फिजिक्स की बात हो गई, उसी प्रकार से मैथ का और इंग्लिश का पेपर आसान होता है, उसमें कर लेना। मान लो आपने दस क्वेश्चन कर लिए, किस में, फिजिक्स में सही सही कर लिए, दस क्वेश्चन किए, दस क्वेश्चन मैथ में सही सही कर लिए, बीस हो गए, और पंद्रह उधर कर लिए, पैंतीस नंबर हो गए। और इस बार फाइनल मेरिट लिस्ट पैंतीस पे बना था। अगर इंग्लिश में एक दो और सही कर लो, और मैं ये सबसे वर्स्ट केस बता रहा हूँ, पेपर का लेवल ऐसे ही आ गया और सबसे वर्स्ट केस बता रहा हूँ, दस दस क्वेश्चन सिर्फ सही मार दिए ना और पंद्रह इंग्लिश में, तो पैंतीस नंबर हो गए, और एक दो क्वेश्चन इधर उधर कर लोगे तो फाइनल मेरिट बन जाएगा।
सोच लो। और एक और चीज़, तुक्का मत मारना, जब न आए ना तो समझ लेना कि पेपर का लेवल बास बाकाई हार्ड है और आपसे नहीं बन रहा है, मतलब बहुत सारे बच्चों को तकलीफ हो रही है। पिछली बार 28 कटअप गया था, सोच लो, आप खुद सोच लो 28 कटअप गया था। तो यही लॉजिक ध्यान देना इस बात को, मैं जो बोल रहा हूँ वो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। बोल रहा था ना कुछ तहलका लेके आऊँगा आपके लिए, बहुत खतरनाक होगा, ध्यान से सुन लेना बस। 35 फाइनल मेरिट कटअप गया था पिछली बार। अगर आप 10, 10 और 15 कर लिए, कहानी खत्म। अगर आपकी इंग्लिश वीक है तो थोड़ा सा इसमें 12-12 कर लेना, अरे कर लोगे भैया उतना। बच्चे 25 में 25 मारने के चक्कर में, तुक्का मारने के चक्कर में, हड़बड़ाने के चक्कर में गलत कर देते हैं। और मॉक टेस्ट में देख लो जहाँ जहाँ गलत हो रहा है ना, जहाँ तुक्का मारो या तो तुक्का मारो ही मत, ठीक है ना, तुक्का या तो मारो ही मत, म-, जो जो क्वेश्चन आ रहा है वो कर लेना और काउंट कर लेना कि मैंने 12-15 क्वेश्चन सही कर किए हैं और क्वेश्चन बस कहानी ख़त्म। और जैसे ही पेपर का लेवल थोड़ा सा आसान आ जाए तो 40 क्रॉस कर जाओ ना, सिलेक्शन कंफर्म है, ध्यान रखना इस बात को बोल रहा हूँ। पेपर टफ आया तो थर्टी ट्वेंटी एट पे ही सबका बुलाया गया था पीएफटी के लिए, तो सोच लो। तो इस चीज़ों को ध्यान रखना, बस इतना एनालाइज कर लो। अगर पेपर टफ है ना, हम उतना ही क्वेश्चन करेंगे जितना हमारे लिए सिलेक्शन हो जाए, हमको बस और कुछ नहीं चाहिए, हमें टॉपर ना बनना, समझ गए। तो इस चीज़ों को ध्यान रखना और टेंशन ना लो, हंस लिया करो भाई, थोड़ा सा हंस लिया करो, टेंशन की बात नहीं है, सब हो जाएगा। बस कुछ चंद चा, तीन चार दिनों का बात है, हम भी फोड़ के आएंगे पेपर। जितना भी पढ़े हैं ना, कॉन्फिडेंस ला लो अपना में कि हाँ हम इस पेपर को इस बार फोड़ेंगे ही, और सही मारना बस। पेपर लेवल हार्ड आए, जो मेथड बताया वो ट्राई करके देखना, कंफर्म बोलता हूँ सिलेक्शन इसी बार हो जाएगा आपका। थोड़े कम भी पढ़े हो फिर भी, बस जो पढ़े हो उस पर कमांड होना चाहिए, उस पर गलत मत कर देना, ठीक है ना। आते हुए को गलत कर दिया सिलेक्शन ना हो पाएगा, ठीक है, आते हुए गलत कर दिया सिलेक्शन ना हो पाएगा। और बस अब तो लास्ट टाइम है, तो एक आध मॉक टेस्ट मार के वो रिवीजन करो, बहुत जितने पढ़े हो सारे को रिवीजन कर लो, दिन रात एक करनी पड़े कर लो, लेकिन रिवीजन कर लो। तो ये कैसा लगा कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताना, और किस भाइयों का 18 को एग्जाम है वो भी कमेंट सेक्शन में बताना, और मैंने जो ट्रिक्स बताया वो हेल्पफुल है कि नहीं वो भी बता देना। तो फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, फिलहाल इतना ही। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।